नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। क्या 17 April को होने जा रहा है chakka Jam? ये हम नहीं बल्कि आज Jammu and Kashmir Transport welfare association का आह्वान है। इन्होंने कल जिस तरह से कमिश्नर, ट्रांसपोर्ट कमिश्नर के ऑफिस के बाद प्रदर्शन किया, और बात करें चेयरमैन अजीत सिंह जी की, इनका एक ही फंडा है, कहते हैं मैं प्रदर्शन से ज्यादा टेबल टॉक पर विश्वास करना चाह-, करता हूं। पर ऐसी क्या बधान पड़ी, कल भी इन्होंने प्रदर्शन भले ही किया पर कहा है 10 दिन का जो अल्टीमेटम दिया है ये कहीं ना कहीं टेबल टॉक का दिया है। अब देखना यह कि, कि वो कामयाब होते हैं नहीं होते। चलिए बात करते हैं अजीत सिंह जी। अजीत सर, आप तो टेबल टॉक पर विश्वास रखते हैं, पर आप कल, कल प्रदर्शन आपको करते देखा, उसमें भी आपने कहा अभी भी विश्वास है 10 दिन के अंदर टेबल टॉक तो हो ही जाएगी, क्या कहेंगे?
पहले तो नमस्कार, आदाब, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सबसे पहले तो आपको thanks बोलेंगे, क्योंकि मैं पहले भी बोलता हूं कि सरकार और अवाम में जो एक कम्युनिकेशन गैप है उसको फिल करने का काम आप करते हैं। आज भी वही आप अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, इसके लिए आपका धन्यवाद। आ, बात करूं, आपने बताया कि हमने जो प्रदर्शन किया, एक्चुअल में कुछ हमारी डिमांड थी वो बहुत देर से, आप पकड़ लीजिए तो सात आठ महीने से कुछ ऐसी डिमांड्स पेंडिंग हैं जिनका हमको आश्वासन तो दिया जा रहा है। हम पकड़ लीजिए आठ महीने पहले हम ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से मिले थे, इन्हीं डिमांडों को हमने रिपीट किया था, तो उन्होंने मार्क करके फाइलें नीचे भेजी। सरकार से हमारा ऐसा गिला नहीं है कि हमारे काम नहीं हुए, बहुत सारे हमारे काम हैं जो तीन तीन चार चार पाँच पाँच सालों से पेंडिंग पड़े हुए थे, वो हो रहे हैं। मगर कुछ पर्टिकुलर ऐसे काम हैं जिनके लिए अभी हमारी गाड़ियां खड़ी होना शुरू हो गई। जैसे सबसे हमारा एक मेजर इशू जो चल रहा है, आपने पहले भी बहुत बार आपने भी बताया होगा, हमने भी बताया है, हमारा फिटनेस का पंद्रह साल के ऊपर की जो गाड़ी है उसका एक तो हमारा टैक्स जो है सोलह सौ गुना बढ़ा दिया गया। सोलह सौ गुना बढ़ाने के बाद हमारी फिटनेस हमेशा पूरे भारतवर्ष में हर एक राज्य में साल में एक बार फिटनेस होती है। यही जम्मू कश्मीर जेके यूटी है कि यहां में साल में दो बार फिटनेस हो रही है। एक तो सोलह सौ परसेंट हमारा रेट बढ़ा दिया, अभी साल में दो परसेंट दो बार होगी तो मतलब बत्तीस सौ परसेंट हो गया हमारा। तो हम ये चाह रहे थे कि हमारा ठीक आपने रेट बढ़ाया है, पंद्रह साल की कैटेगरी के ऊपर का किया है, तो कम से कम फिटनेस हमारी साल में एक बार होनी चाहिए। तो वो एलजी साहब ने खुद मार्क करके फाइल नीचे भेजी, मगर नीचे से फिर क्वेरी लग के फाइल घूमती है। मतलब हमने खुद कम से कम दस चक्कर सेक्रेटरीट के लगाए होंगे कि फाइल देखें कहाँ अटकी हुई है। हमें बड़ा मजबूर होकर सरकार को ये अल्टीमेटम देना पड़ा कि हम ट्रांसपोर्ट के हित के लिए हैं, गाड़ी वाले के हित के लिए हैं। आगे आपको पता है दो साल कोरोना के लिए चलते हमारी ट्रांसपोर्टरों की क्या हालत हुई थी।
हम बंद का समर्थन नहीं करते, मगर यहाँ में हमारे ट्रांसपोर्टर की बात नहीं मानी जाएगी, यहाँ हमारा रोजी रोटी का जो वसीला गाड़ी है वही रुक जाएगी, हमारे पेट में ही टांग बजेगी, तो हम कहाँ जाएंगे? हम रोड में ही आएंगे। तो वही हमने 10 दिन का टाइम सरकार को दिया है, क्योंकि आपका अगला क्वेश्चन से पहले मैं बोल देता हूं, क्योंकि हमने कुछ प्रदर्शन ऐसे हो रहे थे जिनका पहले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और बोला गया कल या परसों हम बंद कर रहे हैं, हमने उनका सहयोग नहीं किया। हमारे प्रधान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बात बताई थी कि हमारी गाड़ियां डोडा, किश्तवाड़ हर तरफ जाती हैं, हमें एक टाइम चाहिए होता है, तो हमने 10 दिन का टाइम जहां सरकार को दिया है वहां अपने आप को भी दिया है, अपनी गाड़ियों को भी दिया है कि भाई प्रिपेयर रहो, 17 तारीख को जो हमारा chakka jam होगा ये कोई 12 घंटे 24 घंटे का नहीं होगा। पहली बात, ट्रांसपोर्टर जल्दी जल्दी रोड में निकलता नहीं है। अगर ट्रांसपोर्टर रोड में निकलेगा तो ट्रांसपोर्टर अपनी मांगे पूरी करा के निकलेगा, वो फिर अनिश्चित काल के लिए उसका कोई बंदिश नहीं होगी कि हम 12 घंटे में उठ जाएंगे, 24 में उठेंगे, फिर हम बंद नहीं खोलेंगे। ये लखनपुर से लेके कश्मीर उड़ी तक, इधर किश्तवाड़, पुंछ, आज भी आप देखेंगे हमारे सहयोगी भाइयों ने, यूनियन वालों ने आप कठुआ में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, पुंछ में की है, रजौरी से फोन आ रहे हैं, किश्तवाड़, मतलब हर एक डिस्ट्रिक्ट से फोन आ रहे हैं हमें। और ये आप आने वाले टाइम में, ये 5-7 दिनों में आप खुद देखते रहेंगे। तो हमारा मेन मकसद है जो हमारी डिमांड्स पिछले इतनी देर से पेंडिंग है, कम से कम वो फुलफिल की जाए। हमें प्रशासन से, एलजी साहब से गिला शिकवा इसलिए नहीं है क्योंकि हम उनके पास जो काम लेके गए हैं, अगर 10 काम लेके गए तो 7 हमारे हुए हैं, मगर उन 3 में पेंडिंग कुछ ऐसे हैं जिनके लिए हमारी गाड़ियां रुक रही हैं, उसके लिए हम अभी रोड में आने के लिए मजबूर हो रहे हैं। मगर फिर भी हमने सरकार को अल्टीमेटम दिया 10 दिन का। हो सकता है कि सरकार इन 10 दिनों में हमारी ये चीजें फुलफिल करे, ये डिमांड्स माने। हमें उम्मीद है कि सरकार हमारी ये बात मानेगी।
सर, आपकी तो हमेशा बात, आपने पहले भी कहा कि आपकी बात मानेगी, जब से आपने कार्यभार संभाला है कोई दो राय नहीं, बड़े ही स्मूथली काम हो रहा है। अभी भी हम कहीं ना कहीं 10 दिन का टाइम इसलिए दिया है कि टेबल टॉक हो ही जाए तो आपके मसले हल हो जाएं। जिस तरह से आपने कहा कि chakka jam, chakka jam का मतलब कि गाड़ियों की आवाजाही बंद होगी। जिस तरह से कुछ दिन पहले की अगर बात करें, जम्मू के लिए चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने, बार एसोसिएशन ने प्रदर्शन किया था प्रॉपर्टी टैक्स को, क्या आप भी आह्वान करना चाहते हैं उन संगठनों से या अकेले ही आप कर रहे हैं?
फिलहाल हमने अभी तक किसी भी संगठन से बात नहीं की है। हम करेंगे, जरूरत पड़ने से करेंगे, मगर फिलहाल ये जो आपको बोल देता हूं मैं, ये जो मसला है, ये मसला एक्चुअल में ट्रांसपोर्ट के रिलेटेड है।
क्या लगता है आपको वो साथ देंगे आप?
हमारा राब्ता एलजी साहब तक भी है, चीफ सेक्रेटरी साहब से भी मिले हैं, सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट को भी मिल रहे हैं। हमें अगर 2, 4, 5 दिन जरूरत पड़ेगी, हम उनसे भी राब्ता करेंगे और हमें पूरी उम्मीद है कि वो हमारी पहले डिमांड्स देखेंगे कि हमारी डिमांड्स क्या हैं, क्योंकि ये वो जेन्युइन डिमांड्स हैं जो पिछले पकड़ लीजिए तो 8-9 महीने से मैंने कारोबार संभाला है, उसके पहले भी कुछ एक दो डिमांड ऐसी हैं जो उसके पहले की भी ड्यू चल रही हैं, तो उसके लिए हम कोशिश करेंगे सबसे बात करने की, मगर फिलहाल हम सीमित हैं ट्रांसपोर्ट तक, क्यों chakka Jam, चक्के ने chakka Jam करना है, तो हम चक्का हैं, तो chakka Jam होगा तो मतलब फिलहाल अभी हम अपने तक सीमित हैं।
ठीक है, यानी परेशानी आने वाली है 17 तारीख को जनता को।
नहीं, उसके लिए देखिए हमने 11 दिन पहले टाइम दिया है, हमने 11 दिन टाइम दिया, कल हमने शुरू किया था, देख लीजिए 17 दिन तक 11 दिन बनते हैं, हमने 11 दिन का टाइम दिया है, क्योंकि हम जनता को, हम पहले भी बोल रहे थे कि हम जनता के हित के लिए बैठे हुए हैं, हम जनता की सर्विस के लिए बैठे हुए हैं, इसलिए हमने 17 दिन का इतना टाइम 11 दिन का दिया है कि जनता की तरफ से भी सरकार को ये निवेदन होना चाहिए कि जो ट्रांसपोर्ट हमेशा जनता के साथ खड़ा होता है, जनता के हित के लिए खड़ा होता है, उसका साथ सबको देना चाहिए।
टाइम दिया, बिल्कुल।
और हमें उम्मीद है कि हमारे ये जो मसले हैं, जैसे एलजी साहब ने पहले भी हमारे मसले हल किए हैं और ये भी हल होंगे।
जैसे आपने जी ये आपने एक डिमांड बताई, और कौन सी मुख्य डिमांड है जिनको लेकर आपने अल्टीमेटम दे दिया है?
उसमें हमारा सबसे एक इशू और था पैसेंजर टैक्स। पैसेंजर टैक्स जैसे हमारी बसों की पर सीट के हिसाब से टैक्स लगता है। सितंबर 2022 से पहले पैसेंजर टैक्स मतलब जीएसटी की तरह है कि हमको लेके देना होता है, मगर सितंबर 2022 में पूरा सिस्टम ऑनलाइन हुआ, हम welcome करते हैं ऑनलाइन के लिए, मगर उसमें क्या हो गया कि जो पैसेंजर टैक्स हम पब्लिक से, पैसेंजर से लेके गवर्नमेंट को देते थे, वो पैसेंजर टैक्स अभी हमसे एक साल का एडवांस मांगा जा रहा है। पहले हम लेके दे रहे थे, तो हम फिर भी उसमें चलो ऑनलाइन है, हम उनके साथ राब्ता रखते हैं, उनके साथ हम सहमत हैं कि चलो ठीक है, अगर एडवांस लेना क्वार्टरली करके लो, क्योंकि एक साल का एडवांस पैसेंजर टैक्स गाड़ी वाले के लिए देना, क्वार्टरली देना भी बहुत बड़ा मुश्किल है। मगर फिर भी हम सबने आपस में प्रधान साहब ने बैठ के मीटिंग की, तो हमने बोला ठीक है क्वार्टरली तक के लिए हम प्रिपेयर हो जाएंगे, मगर एक साल का पैसेंजर टैक्स एडवांस में नहीं दे सकते। जैसे आप पकड़ लीजिए 31 मार्च है, अभी हमने किसी गाड़ी का 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख खर्च के परमिटिंग करवाया, फिर हर चीज करवाई, अपडेट करवाए। अभी हमको 1 April से लेके एक साल का अगर एडवांस में टैक्स मांगा जाएगा, वो भी पैसेंजर टैक्स जो हमने पैसेंजर से लेके देना होता है, तो वो इस वक्त हम नहीं दे पाएंगे।
सर, आपने एलजी साहब की बात की, आपने कहा उन्होंने पहले भी हमारी मांगों को माना, उनकी बात तो पत्थर पर लकीर होती है। अगर उन्होंने आपकी फाइल, फाइल को अप्रूव किया या उस पर सिग्नेचर करके नीचे फॉरवर्ड किए, तो फिर आपत्ति कहां पर आ रही है? ये सवाल क्या है? क्या एलजी साहब के आदेश को भी नहीं माना जा रहा?
मैंने आपको यही बोला है कि 7-8 महीने पहले जब हम श्रीनगर फर्स्ट टाइम एलजी साहब से मिले थे कश्मीर में, तब हमने ये फिटनेस वाला प्रायोरिटी में एक मुद्दा रखा था, क्योंकि फिटनेस के लिए 6 महीने के बाद फिटनेस खत्म हो रही है, आदमी की डबल फीस लग रही है। आज वो फिटनेस करेगा, कल में 1 साल के लिए होती है, उसकी फीस तो चली गई। तो बहुत से ऐसे बंदे हैं जिन्होंने पिछले एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो महीने से गाड़ियां खड़ी की हुई हैं बेचारों ने। तो एलजी साहब ने हमारे सामने ये बात बोली और हमको बोला और सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट साहब को ही फोन किया कि ये जो है अगर भारतवर्ष में पूरे साल में एक बार फिटनेस, तो जेकेयूटी में एक साल, एक साल में दो बार क्यों है? ये एक बार होनी चाहिए। तो कहीं ना कहीं हमें लग रहा है कि ऐसा हो रहा है कि एलजी साहब के मार्क करने के बाद भी नीचे से कहीं ना कहीं ऐसी अनगैली हो रही है कि फाइल वापस जा रही है। वो हमें एक बहुत बड़ा गिला है, क्योंकि एलजी साहब ने खुद मार्क करके दी हुई है फाइल।
ये तो एलजी साहब को देखना है ना।
हाँ बिल्कुल, वो हम, हम एलजी साहब से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि ये आप देखें कि नीचे आपने यहाँ मार्क करके फाइल दी है तो वहां से क्यों काम नहीं हो रहा?
आखिर क्यों तक वापस पहुंच की मार्क
ऐसी कौन सी वजह है जिसके लिए हमारी गाड़ियां आज आठ महीने हो गए, हम आठ महीने से फिटनेस का ये बोल रहे हैं तो ये हमारा काम नहीं हो रहा।
बिल्कुल, धन्यवाद सर। ये थे हमारे साथ अजीत सिंह जी, जो All Jammu and Kashmir Transport Welfare Association के चेयरमैन हैं। ये विश्वास करते हैं टेबल टॉक में और प्रदर्शनों पर ये विश्वास नहीं करते। पर कल जिस तरह से काफी समय हो गया, इनकी कुछ मांगें थी जिसको फिटनेस को लेकर, और साफ तौर पर इन्होंने कहा कि दस दिन का अल्टीमेटम दिया है। कल भी कर सकते थे, आज भी कर सकते, पर इन्होंने समय अपने को और, और प्रशासन को दिया है कि कहीं ना कहीं इनका कहना अगर दस दिन के अंदर। जी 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 सर, बोलिए।
अब कर लीजिए ना पहले बात।
जी बोलिए, बोलिए।
अच्छा, इसमें एक दो हमारे बर्निंग इशू जो हैं, इसमें सबसे बड़ा एक बर्निंग इशू और है, जैसे e rickshaw, illegal operation e rickshaw का।
जी।
ई रिक्शा एक्चुअल में जम्मू में क्या हो गया कि ई रिक्शा पॉलिसी तो लाई, मगर ई रिक्शा का कोई सिस्टम नहीं बनाया इन्होंने, पहले कोई प्रोजेक्ट तैयार नहीं किया कि कौन से रूट में कितने ई रिक्शा बिकने चाहिए। जो जिस डीलर से ई रिक्शा बंदा खरीद रहा है वहां से कम से कम प्लेट लगी होनी चाहिए कि ई रिक्शा ये इस डीलर से खरीदा जा रहा है तो कौन से रूट में चलेगा। ई रिक्शा आप देखेंगे कि ये पिछले छह सात महीने से जैसे आलू प्याज बिकता है ना, वैसे ई रिक्शा बिके हैं। वो ई बहुत ज्यादा झगड़े हो रहे हैं, आप बस स्टैंड में देखिए।
और झगड़े भी काफी देखने को मिले हैं, बहुत ज्यादा झगड़े, दूसरे ऑटो वाले और ई रिक्शा में काफी सारे झगड़े भी देखने को।
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। हम नहीं चाहते, वो भी हमारे भाई हैं, हम नहीं चाहते कि ये झगड़े आपस में इस हद तक बढ़े कि लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम आए। उसके लिए हम डीसी मैम को मिले थे, डीसी मैम ने रूट तय किए थे, मगर वो रूट इंप्लीमेंट नहीं हो रहे।
इम्प्लीमेंट नहीं हो रहे, बिल्कुल बिल्कुल
क्यों इंप्लीमेंट नहीं हो रहे? वो, वो भी हमारा एक बहुत बड़ा बर्निंग इशू है। हम आपको ये प्रेस नोट देंगे, आप इसमें देखिएगा। और इसके अलावा एक बहुत बड़ी दिक्कत और आ रही है, हम अपग्रेड तो हो रहे हैं। अब अपग्रेड में आप देखेंगे तो आप जैसे ई चलानिंग आ गई जी, ई चलान हो रहा है, ड्राइवर बेचारे को पता ही नहीं होता, पीछे से फोटो खींचते और उसके घर में मैसेज आता है, उसके मोबाइल में मैसेज आता है, घर में लेटर आई है जनाब आपका पांच हजार रुपए का चलान हो गया।
जी बिल्कुल। पर अगर
ड्राइवर को यह भी नहीं पता होता कि मैंने कहां क्या गलती की। आपकी कहीं गलती है, आप गाड़ी को खड़ा करवाओ, आगे फ्रंट में आओ, ड्राइवर की फोटो आए, आगे से फ्रंट नंबर प्लेट की फोटो आए, पीछे से आप भी गाड़ी लेके जा रहे हैं, कोई फोटो मार के तो जाके कर, वो एक गलत बात है,
कोई भी कहे, बिल्कुल मतलब मिस मिस अंडरस्टैंडिंग हो रही है, बिल्कुल मिसलीडिंग हो रही है,
मिसलीडिंग हो रही है, ये बहुत गलत है, हम इसके भी खिलाफ हैं। ये भी हमने पॉइंट रखा हुआ है ई चलानिंग का। एक्चुअल में इसमें भी कहीं ना कहीं सुधार की जरूरत है, क्योंकि बंदे को पता होना चाहिए मैंने गलती कहां की है, तभी तो अगली बार वो सुधार करेगा ना।
जरूरत है, बिल्कुल सही है।
उसको पता ही नहीं होगा तो अब बिल्कुल ऑफेंस का पता होना चाहिए मैंने कहा।
ऑफेंस का पता होना चाहिए, क्या ऑफेंस, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
वो हमारा एक बहुत बड़ा इशू है इसमें। तो ई रिक्शा और ई चलानी का ये एक बहुत बड़ा इशू है।
चलिए हम भी डीसी मैम से कोशिश करेंगे आपके इन्हीं मुद्दों पर बात करने की सर।
जी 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 बिल्कुल, Thank you, thank you.
जी धन्यवाद।
बिल्कुल सही कहा इन्होंने। ई रिक्शा, ई रिक्शा को लेकर पिछले कई दिनों से काफी सारे परेशानियां और लड़ाई झगड़े सामने आ रहे थे, पहले ऑटो वाले और दूसरे ई रिक्शा के बीच। और साथ ही साथ इन्होंने कहा जिस तरह से ई चलानी का, दो दिन पर कल की अगर बात करें, स्कूटी किसी और की पर चलान किसी और के घर में आ रहा है। और कई बार सही बिल्कुल अजीत सिंह जी ने कहा कि कोई भी फोटो खींच के ट्रैफिक पुलिस को भेज दे तो उनके घर में चलान आ जाता है, यानी उन्हें आज तक ये नहीं पता कि ऑफेंस आखिर किया क्या। और साथ ही साथ अब ये कहा कि 17 April को क्या जम्मू में होगा chakka jam या उससे पहले ही इनकी मांगों पर किया जाएगा गौर। चलिए आने वाला समय ही तय करेगा, क्योंकि ट्रांसपोर्ट का chakka jam समझिए बंदा स्टक हो गया जनाब। चलिए देखते हैं कि एलजी महोदय इनकी मांगों को पूरा करते हैं या chakka jam ही होगा। अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें जरूर दीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।